हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है WsCube Tech के यूट्यूब चैनल पे और हमारी वीडियो एडिटिंग कोर्स की सीरीज़ में। तो आज का वीडियो होने वाला है ऑडियो के ऊपर और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऑडियो मिक्सर पैनल्स के बारे में। तो इस वीडियो में हम स्पेसिफिकली समझेंगे हमारे दो जो ऑडियो मिक्सर पैनल्स हैं, एक है जो हमारा ऑडियो Track Mixer और एक है जो हमारा audio clip mixer. तो इन दोनों पैनल्स के बारे में हम समझेंगे, दोनों पैनल्स के बारे में हम जानेंगे कैसे हम इन पैनल्स को यूज़ कर सकते हैं अपने एडिटिंग के वर्कफ्लोज में और अपने ऑडियो को कैसे अच्छा साउंड करा सकते हैं, कैसे हम ऑडियो के अंदर चेंजेस ला सकते हैं। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं ऑडियो Track Mixer पैनल से। तो अगेन मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि आपके अगर कोई भी पैनल जो मेरे इस स्क्रीन पे ओपन है वो आपकी स्क्रीन पे ओपन नहीं है तो आप विंडो मेन्यू में जाके उसे यहाँ से ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा audio clip mixer भी ओपन है और मेरा ऑडियो Track Mixer भी यहाँ पे ओपन है। तो यहाँ पे अगर आपने दोनों पैनल्स ओपन कर लिए हैं तो हम आगे बढ़ सकते हैं। हम यहाँ पे आज काम कर रहे हैं हमारी एडिटिंग वर्क स्पेस के अंदर। अगर आप ऑडियो वाले वर्क स्पेस में भी काम करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे भी काम कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो के लिए मैं एडिटिंग वाली वर्क स्पेस में काम कर रहा हूँ, क्योंकि मैं भी जनरली जब ऑडियो एडिट करता हूँ तो यूजुअली मैं कोई डिफरेंट ऐप यूज़ करता हूँ, लेकिन Premiere Pro के अंदर अगर हमें एडिट करना है तो एडिटिंग वाला वर्क स्पेस भी हमारे लिए सफाइस करेगा, वो भी हमारे लिए इनफ होगा, हमको उससे ज़्यादा कुछ वर्क स्पेस चेंजेस की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप ऑडियो वाले वर्क स्पेस से कंफर्टेबल हैं तो आप उस वर्क स्पेस में भी स्विच कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, अब हमारे यहाँ पे वर्क स्पेस और पैनल्स तो हो गए क्लियर। अब हम देख लेते हैं सबसे पहले हमारा ऑडियो Track Mixer पैनल। तो ऑडियो Track Mixer जैसे कि सजेस्ट करता है कि ये ट्रैक के अंदर चेंजेस करता है। अगर आपको मेरा सीक्वेंसेस और टाइमलाइंस वाला वीडियो याद हो तो मैंने आपको बताया था ये A one, A two, A three ये अलग-अलग ऑडियो ट्रैक्स हैं। इस ट्रैक्स के अंदर मल्टीपल ऑडियो क्लिप्स हो सकती है, जैसे कि ये तीन क्लिप्स है जो ये ट्रैक वन के अंदर है, ए टू के अंदर एक क्लिप है। तो हम इंडिविजुअल वीडियो और ऑडियो फाइल्स को क्लिप्स कहते हैं और एक ट्रैक के अंदर मल्टीपल क्लिप्स हो सकती है। तो चलिए हम Track Mixer पैनल की तरफ चलते हैं। तो जो हमारा ऑडियो Track Mixer पैनल है वहाँ पे अगर आप यहाँ पे देखेंगे, हम ऊपर से शुरू करें तो यहाँ पे आप अलग-अलग इफेक्ट्स लगा सकते हैं ट्रैक्स के ऊपर, लेकिन ये हम ऑडियो इफेक्ट्स वाले वीडियो में इस पैनल को हम समझेंगे। अभी के लिए हम आ जाते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे जो हमारे पास सबसे पहली चीज़ आती है इसे हम कहते हैं पैनल। तो अगर आपको पता होगा कि आपने अगर स्टीरियो ऑडियो रिकॉर्ड किया, जैसे आपको दिख रहे होंगे कि यहाँ पे जो वेव्स है वो नीचे के नीचे सेम यहाँ पे आ रही है, ऑडियो के अंदर यहाँ पे दो वेव्स बनी हुई आ रही है। तो जब भी यहाँ पे दो वेव्स आती है इसका मतलब है हमारा ऑडियो है स्टीरियो ऑडियो, यानी कि इसमें दो चैनल्स है, लेफ्ट चैनल और राइट चैनल। तो ये पैनिंग बेसिकली हमें क्या करने देती है, यहाँ पे ये जो आपको एल दिख रहा है, एल यहाँ पे सजेस्ट करता है लेफ्ट चैनल और आर यहाँ पे सजेस्ट करता है राइट चैनल। तो यहाँ पे देखेंगे कि ये दोनों चैनल्स ऑलमोस्ट सेम लेवल पे आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे मैं अगर सिर्फ एल कर देता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे माइनस हंड्रेड परसेंट चला गया, और अगर मैं इसे वापस प्ले करूँ तो हमारे यहाँ पे सिर्फ लेफ्ट चैनल के अंदर से ही ऑडियो आ रहा है।
अगेन अगर मैं इसे वापस प्ले करता हूँ तो आप देखेंगे हमारे लेफ्ट चैनल के अंदर से ही सिर्फ ऑडियो आ रहा है। तो ये जो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी आपको ऑडियो का इंडिकेशन मिल जाता है। ये है हमारे लेफ्ट चैनल के लिए और ये है हमारे राइट चैनल के लिए। तो अगर जब मैं इस ऑडियो को प्ले करता हूँ, यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा जो हमारा ट्रैक वन है वो यहाँ से इंडिकेट हो रहा है ए वन। तो ए वन के अंदर अगर मैंने माइनस हंड्रेड कर दिया, यानी कि सारा ऑडियो जो है वो मेरे लेफ्ट चैनल से प्ले होगा, तो मेरा एक ही चैनल एक ही बार पॉपअप होगा इधर। अगेन सेम केस, अगर मैं राइट को फुल कर दूं तो मेरा राइट वाला चैनल के अंदर से ही सिर्फ ऑडियो फ्लो होने वाला है। यहाँ पे मेरा लेफ्ट वाला चैनल कंप्लीटली ब्लॉक्ड रहेगा। तो ये बेसिकली किस लिए यूज़ किया जाता है? ये यूज़ किया जाता है पैनिंग के लिए। तो पैनिंग बेसिकली क्या है, अगर आप किसी रूम के अंदर किसी चीज़ को रिकॉर्ड कर रहे हैं और मान लीजिए कि डायलॉग चल रहा है, एक बंदा लेफ्ट में बैठा है, एक बंदा राइट में बैठा है और आपके पास ऑडियो फाइल आई है, तो क्या होता है कि जो स्क्रीन के लेफ्ट हैंड साइड में बंदा बैठा है, जब उसका डायलॉग स्विच होता है तो आप क्या कर सकते हैं कि आप लेफ्ट वाले चैनल को यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे सकते हैं, इंडिकेट करने के लिए, एक एक्सपीरियंस क्रिएट करने के लिए कि हाँ भाई जो व्यूअर देख रहा है उसको एक्चुअली लग रहा है कि हाँ लेफ्ट में बंदा बैठा है तो उसका ऑडियो थोड़ा ज़्यादा आ रहा है, और राइट में जो बंदा बैठा है तो राइट वाले स्पीकर से, राइट वाले हेडफोन से उसका ऑडियो ज़्यादा आ रहा है। तो ये बेसिकली एक स्पेशल ऑडियो क्रिएट करने के लिए काम आता है। पैनिंग और भी काफ़ी सारे इफेक्ट्स में यूज़ होती है, यूजुअली म्यूजिक के अंदर काफ़ी यूज़ की जाती है पैनिंग। तो आप ये पैनिंग का फीचर Premiere Pro के अंदर डायलॉग्स के लिए यूजुअली यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जब ये नंबर आपको लिखा हुआ आ रहा है, आप इस नंबर पे क्लिक करके इसमें एंटर भी कर सकते हैं या फिर इस नंबर के थ्रू आप मूव कर सकते हैं अपनी रेंज। तो मैं अभी इसके लिए ज़ीरो कर देता हूँ इसे। तो ये आप देखेंगे कि ए वन ट्रैक है, ए टू ट्रैक है, तो इन ट्रैक्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा। मैं अगला जो चीज़ हमारी यहाँ पे आ जाती है वो है एम, एस और आर। तो एम, एस और आर अगर आपको पता हो, मैंने आपको सीक्वेंसेस और टाइमलाइंस वाले वीडियो में बताया था कि एम का मतलब होता है म्यूट। तो हमारे ट्रैक को अगर म्यूट करना है तो हम यहाँ से भी कर सकते हैं और यहाँ से भी करते हैं। अगर आप होवर करेंगे तो आपको पता चल जाएगा इसका क्या पर्पस है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है सोलो ट्रैक। तो ये एस हमारे पास यहाँ पे भी अवेलेबल है और यहाँ पे भी अवेलेबल है। तो सोलो ट्रैक बेसिकली क्या करता है कि अगर जैसे मेरे मल्टीपल ट्रैक्स अवेलेबल है, मेरे पास ए वन ए टू है, तो अगर मैं सोलो कर देता हूँ यहाँ पे, जैसे कि आप देखेंगे, मान लीजिए मैं इसको एक बार के लिए प्ले करता हूँ, यहाँ पे मैंने इसको प्ले किया, तो आप यहाँ देखेंगे कि जो मेरा फर्स्ट ट्रैक है उसके अंदर भी ऑडियो प्ले हो रहा है और जो मेरा सेकंड ट्रैक है उसके अंदर भी ऑडियो यहाँ पे प्ले हो रहा है। तो जब मैं सोलो ट्रैक सेलेक्ट कर लेता हूँ तो जो सोलो वाला ट्रैक जो मैंने सेलेक्ट किया, जिस ट्रैक के आगे मैंने एस आइकन एनेबल किया है, आप यहाँ पे एनेबल करेंगे, आप यहाँ पे भी इसको मॉनिटर कर पाएंगे। तो जहाँ पे मैंने एनेबल किया है तो सिर्फ उसी ट्रैक के अंदर जितनी भी ऑडियो क्लिप्स हैं वो ही सिर्फ साउंड प्रोड्यूस करेंगी मेरे वीडियो के अंदर, वही सिर्फ साउंड देंगी मुझे। तो अगर मैं वापस यहाँ पे प्ले करूँ तो मेरी फर्स्ट ट्रैक से मुझे साउंड मिल रहा है, लेकिन मेरे सेकंड ट्रैक से मुझे कोई साउंड नहीं मिल रहा। तो काफ़ी बार क्या होता है, आपके पास काफ़ी सारे मल्टीपल ऑडियोज़ होते हैं और उनके चलते हुए आप एक एक को म्यूट करना पॉसिबल नहीं होता। अब मान लीजिए मेरे पास यहाँ पे टेन होते और मुझे सिर्फ फर्स्ट ट्रैक से चाहिए होता तो मैं एक एक को जाके म्यूट करता, वो चीज़ सेंसेबल नहीं रहती। तो इसके लिए हमारे पास सोलो का फीचर मिल जाता है।
और सोलो आप मल्टीपल ऑडियोस के लिए भी कर सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए दस में से दो मुझे चलाने हैं तो फिर मैं क्या करूँगा, मैं दो ऑडियो ट्रैक्स को सोलो सेलेक्ट कर लूँगा, तो सिर्फ वो दो ही चलेंगे, बाकी दस, बाकी आठ नहीं चलेंगे। तो यहाँ पे मैं एक बार हटा देता हूँ। और जैसे आप यहाँ पे म्यूट भी करेंगे तो वही चीज़ भी यहाँ पे इंडिकेट होगी। तो एम और एस तो हमें समझ में आ गया। अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं आर। तो आर बेसिकली हमें किसी भी ट्रैक को रिकॉर्डिंग के लिए एनेबल करने देता है। अगर आप कोई वॉइस ओवर रिकॉर्ड कर रहे हैं और आप डायरेक्टली उसे Premiere Pro में रिकॉर्ड कर रहे हैं instead of using an external microphone, तो अगर आप उसे Premiere Pro में रिकॉर्ड करना चाह रहे हैं तो आप ये ट्रैक को रिकॉर्डिंग के लिए यहाँ से एनेबल कर सकते हैं। तो नेक्स्ट चीज़ जो हमारे पास आ जाती है हमारे Track Mixer के अंदर, वो है ये वॉल्यूम मीटर्स। तो वॉल्यूम मीटर्स मैं आपको यहाँ पे समझाना चाहूँगा, इन्हें हम बोलते हैं यहाँ पे वीयू मीटर्स और फेडर्स। तो ये मैं आपको समझाना चाहूँगा कि ये काम कैसे करते हैं। तो यहाँ पे देखिए कि मैं ऑडियो जब भी प्ले करता हूँ, ये एक लेवल मुझे यहाँ पे बताते हैं कि मेरा ऑडियो कौन सी डेसिबल रेंज हिट कर रहा है यहाँ पे। और साथ ही साथ जो एक और चीज़ यहाँ पे हमें दे रखी है वो है यहाँ पे वॉल्यूम कंट्रोल। तो अगर मान लीजिए कि मेरा ऑडियो ज़्यादा ही लाउड है तो मैं उसे लोअर डाउन कर सकता हूँ यहाँ पे। ये देखिए मेरा ऑडियो लो हो गया। और अगर मेरा ऑडियो ज़्यादा ही लो है तो मैं इसकी वॉल्यूम यहाँ पे रेज भी कर सकता हूँ। अच्छा, अब क्या होता है कि यहाँ पे आपको नंबर दिख जाता है कि आप कितना रेज कर रहे हैं, कितना गिरा रहे हैं, वो आपको यहाँ पे नंबर देखने को मिल जाता है। और यहाँ से भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। इवन तक बाकी सारे ऑडियो फील्ड्स की तरह भी आप इस पर क्लिक करके एक नंबर इसको दे सकते हैं, एक डेसिबल रेंज इसको बता सकते हैं कि यहाँ तक मेरा ऑडियो एम्पलीफाई होना चाहिए। तो अभी के लिए मैं इसे ज़ीरो कर देता हूँ। तो अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं हमारे क्लिपिंग मीटर्स। तो ये तो हमने अभी समझा था फेडर्स और वीयू मीटर्स। अभी जो आपको रेड आइकन यहाँ पे दिख रहे हैं, चाहे लेफ्ट मोस्ट साइड पे, चाहे इधर, चाहे राइट मोस्ट साइड पे, जो आपको ये रेड वाले बार्स दिख रहे हैं, तो ये बेसिकली इंडिकेट क्या करते हैं? ये इंडिकेट करते हैं कि हमारा ऑडियो क्लिप हो रहा है कि नहीं। क्लिप बेसिकली कुछ भी चीज़ तभी होती है जो डायनेमिक रेंज के बाहर चली जाती है। ये हमें ये बताते हैं कि हमारा ऑडियो क्या वो फट रहा है कि नहीं फट रहा है। तो अगर मैं इसे यहाँ पे लेके आऊँ और मैं यहाँ पे प्ले करूँ, तो जब भी हमारा ऑडियो फटता है तो वो ये रेड आइकन से इंडिकेट कर देता है। इसका मतलब क्या होता है कि हमें ऑडियो की जो डेसिबल रेंज है वो कम करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि हमारा जब ऑडियो टू पे है तो यहाँ पे हमारा ए टू चैनल जो है, ए टू ट्रैक जो है हमारा, उसका ऑडियो क्लिप हो रहा है, उसका ऑडियो फट रहा है। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से उसका डेसिबल रेंज हम कम कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको ले आया माइनस टेन पॉइंट टू के आसपास। अब मैं इसे प्ले करूँगा और अब मैं देखूँगा कि ये क्लिपिंग वाला मार्कर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तब आप देखेंगे यहाँ पे वो क्लिपिंग वाला आइकन नहीं आ रहा है, क्लिपिंग वाला इंडिकेशन मुझे यहाँ पे नहीं मिल रहा है, यानी कि मेरा ऑडियो यहाँ पे फट नहीं रहा है, मेरा ऑडियो यहाँ पे क्लिप नहीं हो रहा है।
तो ये वीयू मीटर्स और जो फेडर्स हैं इनका काम ये भी होता है कि अगर आपका ऑडियो क्लिप होते हुए आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है तो आप उसकी वॉल्यूम कम कर सकते हैं। अब ये तो आपको दिख गए तीन tracks, A one, A two, A three, ये जो इसके कॉरेस्पॉन्ड करते हैं A one, A two, A three के। तो यहाँ पे हमारे पास एक मास्टर चैनल भी आ जाता है, यहाँ पे भी हमारे पास एक मास्टर Track Mixer आ जाता है। तो मास्टर बेसिकली क्या होता है, मास्टर बेसिकली सारे तीनों ट्रैक्स जो हैं, जो हमारे यहाँ पे दो ट्रैक्स अवेलेबल हैं और जो तीसरा ट्रैक है, जितने भी हमारे ऑडियो ट्रैक्स होते हैं उनका कंबाइंड वॉल्यूम रिप्रेजेंट करता है, यहाँ पे उनकी कंबाइंड डेसिबल रेंज यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है। तो अगर आपको ओवरऑल वॉल्यूम गिरानी है अपने पूरे वीडियो की, जैसे कि आपने सारी क्लिप्स वगैरह कर ली अपनी अलाइन यहाँ पे, सारे ऑडियोज यहाँ पे आपने इंपोर्ट करके लगा दिए अपनी टाइमलाइन में, सारे एडिट्स आप कर चुके हैं, लेकिन आपको लग रहा है कि आपका वीडियो थोड़ा सा ज़्यादा लाउड हो रहा है यहाँ पे, तो आप क्या कर सकते हैं, अपने मास्टर चैनल के अंदर उसका डेसिबल रेंज कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं। तो मास्टर चैनल का पर्पस ये रहता है कि आप पूरे वीडियो के अंदर जितना भी ऑडियो है उसका डेसिबल रेंज या तो ज़्यादा कर सकते हैं या तो कम कर सकते हैं। तो ये था गाइस हमारा ऑडियो Track Mixer. ये वाले जो होते हैं वो यूजुअली हमारे यहाँ पे रिकॉर्डिंग वगैरह के लिए काम आते हैं, लूपिंग के लिए काम आते हैं और प्ले स्टॉप टॉगल करने के काम आते हैं। तो ये तो हम इन टूल्स को यूज़ करके ही कर लेते हैं, हमारे स्पेस बार को यूज़ करके ही कर लेते हैं। रिकॉर्डिंग का एक एक्स्ट्रा हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो ये रिकॉर्डिंग के बारे में मैं आपको, जब हम रिकॉर्डिंग की बात करेंगे कि Premiere Pro के अंदर हम चीज़ें कैसे कैप्चर कर सकते हैं, ऑडियो को कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं, वीडियो को कैसे कैप्चर कर सकते हैं, तब इसके बारे में हम बात करेंगे। तो अब इससे मिलता जुलता एक और पैनल एग्जिस्ट करता है। तो ये था ऑडियो Track Mixer. यहाँ पे हम बात कर रहे थे ट्रैक्स की, जो ये ए वन, ए टू और ए थ्री है, हम बात कर रहे थे इन ट्रैक्स के बारे में। तो अब हमारे पास नेक्स्ट आ जाता है audio clip mixer. तो जब हम बात करते हैं audio clip mixer की, तो ये यहाँ पे आपको समझ ही जाओगे, जैसा कि मैंने बताया कि क्लिप एक इंडिविजुअल ऑडियो फाइल हो गई, एक इंडिविजुअल वीडियो फाइल हो गई, उसे हम क्लिप कहेंगे। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं ऑडियोज़ की। तो जैसे कि मैं इस क्लिप को सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पे और मैं इसका वॉल्यूम यहाँ पे कम कर देता हूँ। मान लीजिए मैं इसे नेगेटिव फोर पे ले गया और वह फिर मैं नेक्स्ट इस क्लिप को सेलेक्ट करूँगा और इसका मैं वॉल्यूम यहाँ पे कम कर दूंगा, मैं इसे माइनस टेन के ऊपर लेके चला जाऊँगा। तो अब क्या होगा, जब मैं इसे प्ले करूँगा तो यहाँ पे जो मेरा प्ले हेड है वो क्लिप वन के इधर है, तो ये मुझे माइनस फोर बता रहा है और यहाँ पे जो मेरा प्ले हेड है वो माइनस टेन के उधर है। तो यहाँ पे तो हम ट्रैक्स को चेंज कर रहे थे, हमारे ट्रैक्स के अंदर चेंजेस ला रहे थे, ट्रैक्स के वॉल्यूम में एडजस्टमेंट कर रहे थे। यहाँ पे हम क्लिप्स के अंदर एडजस्टमेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी ट्रैक्स तो अवेलेबल है हमारे पास A one, A two, A three, लेकिन हमारे जितने भी चेंजेस आ रहे हैं वो इंडिविजुअल क्लिप्स के अंदर आ रहे हैं। मैं एक बार आपको वापस दिखाना चाहूँगा, जैसे इधर तो मैंने नेगेटिव फोर कर दिया, यहाँ पे जैसे ही मैं आया तो मेरे ये ज़ीरो पे आ गया है।
इनका ट्रैक तो सेम है लेकिन यहाँ पे क्लिप चेंज हो गई। अब जैसे कि इसको मैं यहाँ पे नेगेटिव सिक्सटीन के आसपास ले जाता हूँ। अब यहाँ पे मैं वापस आया तो यहाँ पे नेगेटिव फोर है। तो ये बेसिकली इंडिविजुअल क्लिप्स के ऊपर हमें इफेक्ट्स लगाने देता है, इंडिविजुअल क्लिप्स के अंदर हमें वॉल्यूम एडजस्ट करने देता है। अगेन बाकी सारी चीज़ों की तरह यहाँ पे भी हमें एक नंबर रेंज मिल जाती है, एक डेसिबल रेंज को चेंज करने का तरीका मिल जाता है। इधर आप इसे अपने माउस को मूव करके कर सकते हैं, होल्ड करके मूव करके कर सकते हैं लेफ्ट माउस बटन को, या फिर आप इस पर क्लिक करके एक वैल्यू इसे प्रोवाइड कर सकते हैं। अभी के लिए मैं ज़ीरो डाल देता हूँ। अगली चीज़ जो हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है वो है हमारे पैनिंग। तो पैनिंग जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन किया कि अगर आपको लेफ्ट साइड में ज़्यादा ऑडियो चाहिए या फिर राइट साइड में ज़्यादा ऑडियो चाहिए तो आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे बस ट्रैक्स के बेसिस पे था, तो क्या होगा कि जैसे मान लीजिए ए वन ट्रैक में मैंने सारा अपना लेफ्ट साइड वाला ऑडियो रख दिया और ए टू ट्रैक में मैंने सारा अपना राइट साइड वाला ऑडियो रख दिया। तो होगा क्या कि मैं लेफ्ट वाले पूरे ट्रैक को एक साथ audio Track Mixer के साथ बूस्ट कर पाऊंगा। लेकिन जो मेरा डायलॉग है, मान लीजिए कि वो क्लिप के अंदर एक ही ऑडियो फाइल में, instead of moving those clips to a different track, उन क्लिप्स को डिफरेंट ट्रैक्स पे लाने की जगह मैं उसी में रखना चाहता हूँ, तो मैं क्लिप वाइज एडिट भी कर सकता हूँ। मैं एक ही ट्रैक में रख के क्लिप वाइज एडिट भी कर सकता हूँ यहाँ पे। और साथ ही साथ ये जो है एक माइन्यूट कंट्रोल, माइन्यूट लेवल पे कंट्रोल ऑफर करता है, एक डिटेल लेवल पे कंट्रोल ऑफर करता है। ट्रैक के अंदर मल्टीपल क्लिप्स हो सकती है, लेकिन ये हर क्लिप के लेवल पे हमें कंट्रोल ऑफर करता है। हर क्लिप की डेसिबल रेंज हम अपने हिसाब से कंट्रोल यहाँ पे कर सकते हैं इसको यूज़ करके। तो आज हमने सीखा audio Track Mixer पैनल के बारे में और audio clip mixer पैनल के बारे में। एक और चीज़ जो यहाँ पे है कि आप इन ऑडियोज़ का नाम भी चेंज कर सकते हैं। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक ऐसा सिनेरियो जहाँ पे मेरा ए वन ट्रैक के अंदर सारा left audio, A two track के अंदर सारे राइट साइड का ऑडियो, तो यहाँ पे मैं इसको लेफ्ट का नाम दे सकता हूँ। मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ लेफ्ट और यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ राइट। यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया राइट और वहाँ पे मैंने टाइप कर दिया था लेफ्ट। तो ये वाला ट्रैक जो है वो लेफ्ट ऑडियो के लिए रहेगा, ये वाला जो रहेगा वो राइट ऑडियो के लिए रहेगा। तो यहाँ पे मेरे पास क्लैरिटी हो गई कि कौन सा ट्रैक कौन से चैनल को रिप्रेजेंट कर रहा है, कौन से साइड के डायलॉग को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो आज हमने बात करी audio clip mixer के बारे में और Audio Track Mixer के बारे में। तो आने वाले वीडियोस में आपको मैं इन इफेक्ट्स के ऊपर भी वीडियो बना के बताऊंगा कि कैसे हम यहाँ पे मल्टीपल इफेक्ट्स यूज़ कर सकते हैं। और आपने अगर audio clip mixer में नोटिस किया हो तो यहाँ पे एक छोटा सा की फ्रेम का आइकन है जिसकी मदद से हम की फ्रेम्स क्रिएट कर सकते हैं। तो जब मैं की फ्रेम्स का कंसेप्ट आपको एक्सप्लेन करूंगा तो आपको ये चीज़ भी बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगी। तो इस वीडियो के लिए इतना ही गाइज। आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। अगर आपके मन में कुछ भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपके क्या-क्या डाउट्स हैं ताकि उन्हें मैं सॉल्व कर पाऊँ। तो अगर आपने अभी तक WsCube Tech की यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि WsCube Tech काफ़ी सारी फील्ड्स में वीडियो डेवलप कर रहा है। हम Digital Marketing में और वेब डेवलपमेंट जैसी फील्ड्स में भी वीडियो बना रहे हैं। तो अगर आप उन फील्ड्स में इंटरेस्टेड हैं या फिर आप किसी को जानते हैं जो कि उन फील्ड्स में इंटरेस्टेड है, तो उनके साथ शेयर करिए इस चैनल को, उनके साथ शेयर करिए इन वीडियोस को और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि क्या होता है कि जैसे ही हम नए नए वीडियो अपडेट्स निकालते हैं, हम नई नई वीडियो सीरीज़ लॉन्च करने का डिसाइड करते हैं, तो आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहने चाहिए। होता क्या है कि अगर आपको नोटिफिकेशंस नहीं मिलते तो काफ़ी बार आप सीरीज़ के अंदर कुछ वीडियोस को मिस कर सकते हैं। तो वो बेल आइकन आपकी हेल्प करेगा कि जैसे ही हम वीडियो अपलोड करें आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो इस वीडियो के लिए इतना ही गाइस, मिलते हैं आपसे अगले वीडियोस में और जानेंगे हम ऑडियो के बारे में और कई सारी चीज़ें। Thank you everyone, meet you in the next one.